हेल्थ में सुधार के बाद राजस्थान के पूर्व मुख्यमंत्री ashokgehlot फिर से एक्टिव हो गए। हरियाणा विधानसभा में Congress पार्टी ने ashokgehlot को नई ज़िम्मेदारी सौंपी है। गहलोत हरियाणा विधानसभा चुनाव के लिए सीनियर ऑब्जर्वर नियुक्त किए गए हैं। इसके अलावा हरियाणा में चुनाव प्रचार के लिए 40 स्टार प्रचारक की लिस्ट में भी ashokgehlot का नाम शामिल है। गहलोत के अलावा राजस्थान से दो और Congress नेताओं को हरियाणा में चुनाव प्रचार की ज़िम्मेदारी सौंपी गई है। नमस्कार, मैं हूँ शेख जूही, आप देख रहे हैं TheNagari News. हरियाणा विधानसभा चुनाव के लिए 40 स्टार प्रचारकों में राजस्थान के तीन नेताओं का नाम है। राजस्थान से सबसे पहला नाम पूर्व मुख्यमंत्री ashokgehlot का है। उसके बाद sachinpilot को स्टार प्रचारक बनाया गया है। इन दोनों नेताओं के अलावा राजस्थान पीसीसी चीफ govindsinghdotasara का नाम भी स्टार प्रचारकों की लिस्ट में शामिल है। ध्यान देने वाली बात है कि ashokgehlot को हरियाणा विधानसभा चुनाव में पार्टी के लिए प्रचार करने की ज़िम्मेदारी के साथ साथ सीनियर ऑब्जर्वर भी बनाया गया। चुनाव की पूरी मॉनिटरिंग करना ऑब्जर्वर की ज़िम्मेदारी होती है। इसके अलावा सरकार बनने की स्थिति में पर्यवेक्षक की रिपोर्ट के आधार पर ही मुख्यमंत्री के लिए नाम तय होता है। ऐसे में Congress ने ashokgehlot को हरियाणा में पार्टी का सीनियर ऑब्जर्वर बनाकर नई ज़िम्मेदारी सौंपी है। वहीं sachinpilot हरियाणा विधानसभा चुनाव के लिए सिर्फ़ स्टार प्रचारक ही बनकर रह गए। इससे पहले जयपुर की आदर्श नगर विधानसभा सीट से विधायक रफीक खान को चीफ व्हिप और गंगापुर सिटी से विधायक रामकेश मीणा को विधानसभा में उपनेता प्रतिपक्ष बनाया गया। रफीक खान और रामकेश मीणा दोनों ashokgehlot गुट के माने जाते हैं। लोकसभा चुनाव के दौरान भी Congress पार्टी की ओर से ashokgehlot को बड़ी ज़िम्मेदारी सौंपी गई थी। अमेठी लोकसभा सीट पर पूर्व सीएम ashokgehlot को सीनियर ऑब्जर्वर बनाकर भेजा गया था। लोकसभा चुनाव में गहलोत के लिए बड़ी ज़िम्मेदारी थी, क्योंकि अमेठी Congress की परंपरागत लोकसभा सीट रही है और 2019 के चुनाव में rahulgandhi को स्मृति ईरानी से हार का सामना करना पड़ा था। हालाँकि ashokgehlot की जादूगरी ने 2024 के चुनाव में Congress को अमेठी लोकसभा सीट से जीत दिलाई और किशोरीलाल शर्मा करीब डेढ़ लाख वोट से जीतकर सांसद बने। तमाम खबरों के लिए देखते रहिए TheNagari News. शुक्रिया।